अब भाई ऑडिट का मतलब कर लिया है तो ऑडिट के हम फीचर देख लेते हैं थोड़े से। फीचर्स क्या होते हैं पहली बात तो ये समझ लो, बच्चों को फीचर्स ही नहीं पता होता है कि फीचर होते क्या हैं। लोग फीचर्स में, एडवांटेजेस में, प्रिंसिपल्स में, बेनिफिट्स में, इन छोटे छोटे वर्ड्स में ना थोड़ा सा दिक्कत कर जाते हैं, कंफ्यूज जाते हैं। तो आपको कंफ्यूज आना नहीं है दोस्तों। देखो आ, फीचर्स क्या होते हैं? फीचर्स जनरली होते हैं आ, जो चीज़ आपको आ, दिखे जनरली। जैसे मैं एग्जाम लेता हूँ, कैसा एग्जाम्पल लूँ, किसी एक्टर का एग्जाम्पल ले लूँ? नहीं, चलो एक एक्टर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। कौन सा एक्टर का एग्जाम्पल है? अभी किसी मूवी का एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक्टर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब मान लो हम एग्जाम्पल लेते हैं ऋतिक का। तो ऋतिक के फीचर्स क्या है? फीचर्स क्या होंगे? फीचर्स क्या है? मैंने क्या बताया, फीचर जनरली वो होते हैं जो हमें सामने से दिखते हैं, फिजिकल अपीयरेंस किसी भी चीज़ की, वो उसके फीचर्स होते हैं जो आपको पता है कि हाँ इस ये चीज़ में ये, ये इसके फीचर हैं। तो जैसे हम समझते हैं ऋतिक के फीचर क्या है, इसकी हाइट अच्छी है, बॉडी अच्छी है, ठीक है, एक फीचर ये भी है डांस अच्छा करता है, आप बोलोगे सर एक्टिंग भी अच्छी करता है। तो ये क्या हो गए, ये फीचर्स हो गए किसके, ऋतिक के। तो अभी आपको ऋतिक के फीचर नहीं याद रखने हैं, फीचर्स आपको Auditing के ही पढ़ने हैं। तो मेरा पॉइंट था, फीचर्स का मतलब ये होता है जो आपको सामने से फिजिकली दिखाई दे या समझ में आए किसी भी चीज़ का। तो हम Auditing के फीचर आप समझते हैं। पहला फीचर क्या है, सिस्टमेटिक प्रोसेस। अच्छा एक चीज़ और बता देता हूँ, कभी भी किसी चीज़ का फीचर जानना हो ना, जैसा कि मैंने बताया सामने से ही पता चल जाता है, ठीक है। कोई भी टॉपिक का अगर आपको फीचर्स आए, अगर आपको उस टॉपिक का मतलब पता है, डेफिनेशन पता है, मीनिंग पता है, तो उसी डेफिनेशन में से आप फीचर निकाल सकते हो। फीचर उसी के डेफिनेशन में ही मिलेगा आपको।
ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। कोई भी चीज़ आप पढ़ोगे, अगर उस चीज़ का किसी भी सब्जेक्ट का, किसी और भी सब्जेक्ट आप पढ़ोगे तो उस टॉपिक में अगर वो फीचर पूछेगा तो आप ध्यान देना, अगर आपको नहीं भी आता तो उससी डेफिनेशंस में से जो कुछ कीवर्ड्स होंगे ना, वही उसके फीचर्स होते हैं। देखो आप खुद देखो, इसमें सिस्टमेटिक प्रोसेस हो गया, ये हमने पढ़ा था डेफिनेशन में। देखो सिस्टमेटिक पढ़ा था ना हमने। थ्री पार्टी रिलेशनशिप, अब थ्री पार्टी रिलेशनशिप उसमें नहीं दे रखा, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें छिपा हुआ है। थ्री पार्टी रिलेशनशिप होता क्या है, चलो एक एक करके पढ़ते हैं। पहले सिस्टमेटिक प्रोसेस। सिस्टमेटिक प्रोसेस जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ऑडिट करना इट नॉट जस्ट कि आपने कोई भी चीज़ रैंडमली कुछ भी स्टार्ट कर दिया, एक सिस्टमेटिक ढंग से होगा। ठीक है, तो इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाला है नहीं। देखिए सिस्टमेटिक एंड साइंटिफिक प्रोसेस, देखिए साइंटिफिक प्रोसेस क्यों बोला है, साइंटिफिक वो साइंस वाला नहीं है। साइंटिफिक कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि वो केमिकल मिलाने वाला साइंटिफिक, नहीं वो नहीं है। तो सॉरी, साइंटिफिक का मतलब ये है कि साइंस में होता क्या है एक्चुअली, साइंस में ये तो होता है ना, चीज़ों को, हर चीज़ का वहाँ पे भी प्रोसेस होता है। इस केमिकल को इसके साथ मिलाओगे तो ही ये रिएक्शन करेगा, है ना। ऐसा तो नहीं है साइंस में कि आपने पानी के साथ कुछ भी मिला दिया और वो रिएक्शन करेगा ही करेगा, वहाँ भी तो कुछ चीज़ों का सिस्टम है ना। तो यहाँ पे भी एक तरह से इस साइंटिफिक प्रोसेस है, ये प्रॉपर इसके ऊपर रिसर्च हो रखी है कि Auditing सिस्टमेटिक प्रोसेस है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि हमने अपने मन से बना दिया, नहीं, इसके ऊपर पूरी रिसर्च हो रखी है। बहुत से बड़े-बड़े राइटर्स ने, विद्वानों ने बताया है कि हाँ Auditing भी एक साइंटिफिक प्रोसेस है, यानी ये चीज़ इस इस तरीके से आप करोगे तभी आप अच्छे से ऑडिट कर पाओगे। ठीक है, अब देखो क्या लिखा है, that follows a sequence of activity. देखो मैं क्या बोल रहा था आपसे, यही बात हम कर रहे थे ना बार बार कि पहले डॉक्यूमेंट हम मंगाएंगे, फिर वो हमें देगा डॉक्यूमेंट। एक सीक्वेंस है ना किसी भी चीज़ का, किसी भी चीज़ का एक सीक्वेंस है। पहले डॉक्यूमेंट मंगाएंगे, वो फिर हमें डॉक्यूमेंट देगा, फिर हम चेक करेंगे, फिर हम उसको वापस भेजेंगे, फिर वो वापस उसका जवाब देगा, फिर वापस वो हमें भेजेगा, फिर हम उस चीज़ को सही या गलत करके अपनी रिपोर्ट में डालेंगे। तो एक तरीके से पूरा सिस्टम है ना, पूरा यहाँ पे सीक्वेंस बना हुआ है ना। ऐसा तो नहीं है कि हवा में ही कुछ भी हो गया। ऑडिट लॉजिकल होता है, स्ट्रक्चर होता है, ऑर्गेनाइज होता है। अब ये तीनों वर्ड देखो ध्यान से देख लेना, बहुत ईजी वर्ड है, कुछ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत भी नहीं है, बट ये इंपॉर्टेंट वर्ड है। लॉजिकल, स्ट्रक्चर्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड। लॉजिकल तो है ही ऑडिट, ठीक है, ऐसा तो नहीं है आप ज़बरदस्ती ऑडिट कर रहे हो, ऑडिट की ज़रूरत भी है, ज़रूरत है ना कि कंपनी सही से काम करती है कि नहीं करती, उसको प्रॉफिट दिखा रही है, क्या वो सरकार को सही से पेमेंट कर रही है टैक्स का, क्यों दोस्तों, क्या वो अपने क्रेडिटर को सही से पेमेंट कर रही है टाइम पे, धोखाधड़ी तो नहीं कर रही। लॉजिक की कुछ लॉजिक है ना ऑडिट करने का, तभी तो ऑडिट करते हैं हम लोग। ऐसा तो नहीं है कि हम फालतू में ही ऑडिट करने लग गए। स्ट्रक्चर्ड, प्रॉपर स्ट्रक्चर बना हुआ है ऑडिट का। सर स्ट्रक्चर क्या होता है? स्ट्रक्चर अगेन कहीं ना कहीं किससे जुड़ रहा है स्ट्रक्चर? सीक्वेंस ऑफ एक्टिविटी से। हर चीज़ का स्ट्रक्चर बना हुआ है ऑडिट में भी। ये स्ट्रक्चर जनरली जब हम बड़े कंपनियों का ऑडिट करते हैं ना, तब हम एक एक चीज़ को तरीके से चेक करते हैं, एक एक फाइल, एक एक फोल्डर, फोल्डर के नाम तक हमें तरीके से रखने होते हैं। जैसे अभी आपके पास लैपटॉप होगा, आप कुछ भी फाइल का कुछ भी नाम बना देते हो, ठीक है, उस पर आप इतना ध्यान नहीं देते हो, ठीक है, लेकिन ऑडिट एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में ही आपको करना होता है। कहाँ चले गए हम? अच्छा सॉरी, इरेज हो गया। चलो मैं ऐसे साफ कर देते हैं। अब आते हैं second point, three party relationship. Sir three party यानी ऑडिट के प्रोसेस में तीन पार्टियां इन्वॉल्व होती हैं। तीन पार्टियां कौन सी है? एक तो खुद शेयर होल्डर। शेयर होल्डर कौन होते हैं सर? मालिक होते हैं कंपनी के। शेयर होल्डर आपने सुना ना, आपने इक्विटी खरीद ली किसी कंपनी के, तो आपके पास उस कंपनी के शेयर्स हैं। शेयर होल्डर यानी ऑनर ऑफ द कंपनी।
दूसरी पार्टी कौन होती है? मैनेजर्स या मैनेजमेंट या फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जो कंपनी को चलाते हैं, जो सारे डिसीजंस लेते हैं, वो हो गया मैनेजमेंट या फिर मैनेजर। तीसरा कौन होता है? ऑफ कोर्स ऑडिट में तीसरा बंदा कौन बचा? ऑडिटर, जो ऑडिट करता है। ठीक है, ये हम अगेन दोबारा ध्यान रखना, ये हम फीचर्स पढ़ रहे हैं दोस्त। ठीक है, तीसरा सब्जेक्ट मैटर। अब ऑडिट करने जाओगे तो वो आपसे सामने वाला कंपनी ये बोलेगा ना मेरा इस चीज़ का ऑडिट करना है जी, कोई तो सब्जेक्ट रहेगा, या ओवरऑल स्टैट्यूटरी ऑडिट करना है, इंटरनल ऑडिट करना है, या फिर सिर्फ फिक्स एसेट्स का ऑडिट करना है, तो वो सब्जेक्ट मैटर यानी एक वो जो टॉपिक है आपके ऑडिट का, तो जिस चीज़ पे ऑडिट करना है वो भी तो आपको पता होना चाहिए ना। तो ऑडिट के अंदर हमें सब्जेक्ट भी पता होना चाहिए, हमें ऑडिट करना किस चीज़ का है। ठीक है, तो ये वही चीज़ दे रखी है, audit assurance, auditor gives assurance on specific subject matter. Auditor assurance देता है एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर पे। हो सकता है आप स्टैट्यूटरी ऑडिट करा रहे हो तो वो पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे बताएगा अपना ओपिनियन। हो सकता है सिर्फ आप फिक्स एसेट्स पे करवा रहे हैं ऑडिट तो खाली वो फिक्स एसेट्स के बारे में बताएगा। ठीक है, एश्योरेंस, अच्छा यहाँ पे एश्योरेंस पे भी बहुत लोगों को डाउट आता है। ऑडिटर एश्योर करता है आपको कि हाँ जी मैं आपको एश्योर करता हूँ कि ये चीज़ सही है या फिर इस चीज़ में ये गलती है, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ सॉरी कि इस चीज़ में इतनी गलतियाँ हैं या फिर ये चीज़ बिल्कुल सही है। तो ऑडिट आपको क्या दिलाता है? भरोसा, एश्योरेंस, एश्योरेंस देता है। तो उस, तो उस भरोसा दिलाने को हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? एश्योरेंस। ठीक है, अब देख लेते हैं तो चौथा पॉइंट। चौथा पॉइंट एविडेंस है। एविडेंस वही Auditing में सबूत तो होना ही चाहिए आपके पास। ठीक है, एस्टेब्लिश क्राइटेरिया। अब इसमें मैं पहले पढ़ के बताता हूँ क्योंकि आपको मैं वैसे बताऊंगा तो शायद कम समझ में आए ये वाला point. The evidence must evaluated regardless establishing criteria include international accounting standard, financial reporting. ये थोड़ा इन्होंने ना हैवी पॉइंट डाल दिया आपके में, आपकी शायद ये du वाली बुक में नहीं होगा ये पॉइंट। चलो है तो इजी। अब एक ना स्टैंडर्डाइज होता है ऑडिट, ऑडिट कि किस तरीके से करना है। इसके लिए हमारे को क्या है एसेज दे रखे हैं, जैसे अकाउंटिंग में होता है ना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वैसे ऑडिट में क्या होता है Auditing स्टैंडर्ड्स। ऑडिट करने के समय आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, बहुत सारे स्टैंडर्ड्स दे रखे हैं <laughs> कि इस चीज़ को ऐसा चेक करना है, इस चीज़ में ये चीज़ें ध्यान देनी है। ठीक है, तो हमारे पास एक क्राइटेरिया होना चाहिए कि हम उस क्राइटेरिया के हिसाब से ऑडिट कर रहे हैं। अभी भी आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आया होगा। जैसे आ, कौन सा ले हम, मान लो कोई एक ऐसे उठा के देख लेते हैं। अच्छा हाँ देखो, मान लो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वैसे तो हम इन सब चीज़ों को बोलते हैं एफ आर एफ, कि ऑडिट एफ आर एफ के अकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा, हमें ये भी ध्यान देना होता है। एफ आर एफ क्या होता है? फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, यानी जो हम क्राइटेरिया रख रहे हैं ऑडिट करने का, हम किसके हिसाब से कर रहे हैं। अगर हम कंपनी का ऑडिट करेंगे तो हम कंपनीज एक्ट फॉलो करेंगे, अगर हम फर्म का ऑडिट करेंगे तो हम क्या फॉलो करेंगे? पार्टनरशिप एक्ट, करेक्ट, आपने पढ़ा हुआ है ये, इसलिए मैं ऐसा एग्जांपल दे रहा हूँ। तो वो एक क्राइटेरिया के हिसाब से ही उसका ऑडिट होगा। बैंकिंग का ऑडिट करेंगे, अगर हम बैंक का ऑडिट करेंगे तो हम बैंकिंग एक्ट के हिसाब से करेंगे। इंश्योरेंस कंपनी का ऑडिट करेंगे तो हम इंश्योरेंस एक्ट को मद्देनजर रखते हुए उसका ऑडिट करेंगे। तो हम क्राइटेरिया स्टैब्लिश कर देंगे कि हमें इस चीज़ का ऑडिट करना है और ये इस दायरे में आती है, हमें वो भी पता होना चाहिए ऑडिट के समय। Last and most important, opinion. भाई आपने सब कुछ कर लिया, करा क्यों है? ऑडिटर, ऑडिटर सब कुछ चेक करके क्या बोलेगा? वो अपनी क्या देगा? ओपिनियन देगा कि मेरे हिसाब से ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है। ओवरऑल बुक्स तो सही है, लेकिन ना ये चार चीज़ों में ना मुझे डाउट लग रहा है। तो उसने अपनी ओपिनियन दी कि हाँ मेरे हिसाब से ये चीज़ें सही हैं, ये चीज़ें गलत हैं। उसको बोलते हैं ओपिनियन देना। ऑडिटर अपने ओपिनियन ही देता है अपनी ऑडिट रिपोर्ट में। ओपिनियन पे हम थोड़ा सा और आगे पढ़ेंगे, डोंट वरी, अभी इतना ही ध्यान रखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ओपिनियन। इस ठीक है, अभी के लिए इतना ध्यान रखो कि ऑडिटर अपना, आ, अपना ओपिनियन बताएगा कि चीज़ें सही हैं गलत हैं, कि क्या क्या डाउट्स हैं, क्या क्या गलतियां हैं कंपनी में। ठीक है, सिर्फ अपना ओपिनियन देगा, वो सजेशन नहीं देगा कभी। कभी गलती से सजेशन आ जाए ना, सजेशन मत लिख देना। ऑडिटर कभी सजेशन नहीं देता, ऑडिटर सिर्फ बताता है कि भाई आप यहाँ सही हो, यहाँ गलत हो, simple, no opinion, oh sorry no suggestion, opinion देता है वो सिर्फ, सही गलत बताएगा, सजेशन नहीं देता। ऑडिटर का काम सजेशन देना नहीं है। ठीक है, तो जैसा कि मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, फीचर्स क्या होते हैं? फीचर्स वो होते हैं जनरली जो आपको आपकी डेफिनेशंस में से मिल जाएंगे सारी चीज़ें। ठीक है, जो कि फिजिकली आपको किसी भी टॉपिक को सोच के समझ के उसकी डेफिनेशन से दिख जाती हैं, उसे बोलते हैं फीचर्स। तो Auditing के ये सारे फीचर्स हैं कि वो सिस्टमेटिक होना चाहिए। उस इसमें तीन पार्टी इन्वॉल्व होती हैं, मैनेजर, ऑडिटर और शेयर होल्डर यानी जो मालिक होते हैं। ऑफकोर्स किसी कंपनी का ऑडिट करोगे तो उसका मालिक तो होना ही चाहिए ना। सब्जेक्ट मैटर, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे हम ऑडिट करेंगे, कोई भी सब्जेक्ट वो हमें देगा, जिस जिस चीज़ के लिए हमारा क्लाइंट ऑडिट करवाएगा हम उसी चीज़ का तो ऑडिट करेंगे ना। एविडेंस, सबूत होना ज़रूरी है। इस्टेब्लिश क्राइटेरिया, ये देखेंगे कि वो जो कंपनी है वो किस क्राइटेरिया में फॉल करती है, बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, कंपनीज एक्ट में आ रही है, पार्टनरशिप फर्म एक्ट में आ रही है। ओपिनियन, और लास्ट हम क्या देते हैं, ओपिनियन दे देते हैं अपना कि हाँ भाई सब सही है कि नहीं, ठीक है।